आपने जय और वीरू की दोस्ती की कहानी तो सुनी है, देखी भी है, कई बार देखी है, लेकिन उत्तर प्रदेश के अमेठी के मंडका गांव की जो कहानी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोगों ने उस वीडियो को देख भी लिया हो, उस कहानी को भी सुन लिया हो, जो मोहम्मद arif नाम के जो युवक है, तीस साल की इनकी उम्र है, इनके और सारस पक्षी के बीच की जो दोस्ती है इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत बड़ा चर्चा बनी हुई है। चर्चा इसलिए बनी हुई है क्योंकि ये कहानी भी बेहद अनूठी है। साल भर पहले की बात है, अगस्त दो हज़ार बाईस का महीना था। मोहम्मद arif जो है किसी काम के चलते अपने खेतों की तरफ गए थे और वहां पर जब वो जाते हैं तो देखते हैं कि खेतों में एक सारस पक्षी घायल अवस्था में पड़ा हुआ है, थोड़ा दर्द से पीड़ित नजर आ रहा है। उनकी जगह पर शायद कोई और होता तो मदद करता या हो सकता है कि इग्नोर करके आगे निकल जाता, लेकिन मोहम्मद arif ने अपनी इंसानियत दिखाई और इंसानियत दिखाकर उस पक्षी की टूटी हुई टांग को ठीक किया। मोहम्मद arif को लगा कि ये पक्षी ठीक होने के बाद वापस से अपने झुंड में लौट जाएगा और फिर कभी वापस नहीं आएगा, लेकिन वो तो वहीं पर उनका दोस्त बन बैठा, एकदम आप कह सकते हैं कि करीबी रिश्तेदार बन गया। एक दूसरे के बिना वो लोग रह नहीं सकते हैं, अब वो उनके घर में ही रहता है। मोहम्मद arif जब खाना खाने बैठते हैं तो वो उनके साथ उनकी थाली में भोजन करता है। जब वो किसी काम से बाहर जाते हैं तो वो पंद्रह बीस किलोमीटर उनके साथ उड़कर जाता है और उड़कर उनके साथ ही आता है। वो कई बार तो ये सोचते हैं कि ये पक्षी बेवजह इतना उड़कर मेरे पीछे जाता है, मेरा साथ देता है, तो कई बार बिना बताए चोरी छुपके वो निकल जाते हैं। लेकिन जब वो रात में आते हैं तो देखते हैं कि वो पक्षी घर के बाहर खड़े होकर उनका इंतजार कर रहा होता है और जैसे ही गाड़ी का हॉर्न सुनाई पड़ता है वो अपनी प्रतिक्रिया देना शुरू कर देता है एक आवाज में। तो ये जो कहानी है इनकी, ये वाकई में सच में बहुत अनूठी कहानी है। और वो कहते हैं ना कि जब आप किसी की मदद करते हैं, खासकर किसी बेजुबान की मदद करते हैं, तो ऊपर वाला उन सभी चीजों को देखता है। आपने एक ऐसे पक्षी की जान बचाई जो अब अपने झुंड के साथ नहीं रहता। जब उसके झुंड के लोग घर की तरफ किसी तरह चले आते हैं तो ये पक्षी मोहम्मद arif के घर में छुप जाता है ताकि वो उनकी नजर में ना आए। और कभी-कभी मूड होता है तो पाँच सौ मीटर दूर, एक दो किलोमीटर दूर निकल जाता है अपने झुंड के साथ। सुबह निकलता है और शाम को घूम फिर कर वापस आ जाता है। मोहम्मद arif को कई बार लगा कि ये पक्षी उनका साथ छोड़कर चला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। वो घूम फिर कर वापस चला आता है और उन्हीं के साथ रहता है। वो उनकी जुबान को समझता है, उनके तौर तरीकों को समझता है। वो बड़े ही प्यार से उसे हाथों में उठाते हैं, ऊपर की तरफ उड़ा देते हैं। और ये दृश्य आप कह सकते हैं कि एक बहुत ही अच्छी डॉक्यूमेंट्री बन सकती है। आप एक शॉर्ट फिल्म बना सकते हैं, एक किताब लिख सकते हैं इस दोस्ती के ऊपर, क्योंकि ऐसी इंसानियत की मिसाल आपको बहुत ही कम देखने को मिलती है। ज्यादातर जब इस तरह की चीजें आती है तो कुछ नेगेटिव कमेंट्स भी मैंने पढ़े हैं कि आज मोहम्मद arif इसके साथ दोस्ती निभा रहा है, कल मन करेगा तो इसे काट कर खा भी जाएगा। तो यार देखिए, सोशल मीडिया पर जो इंसान पॉजिटिविटी फैला रहा है, जो एक पक्षी की मदद कर रहा है, आप उसके बारे में इतनी निगेटिव बात लिखकर उसको डीमोटिवेट मत करो, क्योंकि वो अच्छा काम कर रहा है। और आप उसे, बहुत सारे लोग 99% तो अच्छे कमेंट्स ही देखने को मिले, कुछ 1-2% ही है जो लोगों ने अपने दिमाग की गंदगी वहां पर रख दी है कि भैया किसी और धर्म से है तो ऐसा कर लेगा। तो देखिए यार, ऐसा नहीं होता है। आप हर चीज को हिंदू मुस्लिम के एंगल से और गलत तरीके से मत देखो। जो न्यूज होती है आप उसी के ऊपर बात करो। जो अच्छे काम करते हैं, जो अच्छी कहानियां लेकर आते हैं, उनको आप मोटिवेट करो, उनको आप इतना मोटिवेट करो कि वो किसी के लिए प्रेरणा बन सके। हो सकता है आज किसी पक्षी की जान बचाए, कल को किसी इंसान की जान बचा सकते, बचा सकते हैं। और मोहम्मद arif को जब आप इंटरव्यू देते हुए सुनेंगे तो आपको लगेगा कि ये इंसान वाकई में कितना सहज है, कितना साधारण है, कितना आ, मतलब सभ्य तरीके से हर पत्रकार को इंटरव्यू दे रहा है और सभी को जवाब दे रहा है। और बात करने से लगता है कि वो वाकई में बहुत ही सीधे साधे इंसान है और एक सीधा साधा साफ सुथरे दिल का इंसान ही किसी की मदद कर सकता है। वही मोहम्मद arif ने किया है। और उन्होंने कहा है कि जिसको भी कुछ पता करना हो आकर हमसे बात कर सकता है, जो भी आपके डाउट्स हो। लेकिन ये वाकई में एक बहुत ही अच्छी कहानी है और इस तरह की कहानियां हमारे देश में बहुत सारी है और इस तरह की कहानियों को आगे लाना ही चाहिए, क्योंकि ऐसे हीरोज जो होते हैं बहुत ही कम होते हैं और इनको जाति और धर्म से ऊपर उठकर देखना चाहिए। इनके लिए आप मोटिवेट करने का काम करो और ऐसे लोग जो अच्छे काम करते हैं आप उनसे कुछ सीखने की कोशिश करो, बेवजह निगेटिविटी फैलाने की कोशिश मत करो। तो मोहम्मद arif जैसे लोगों को वाकई दिल से तो सलाम बनता है, नमस्कार बनता है, सब कुछ बनता है।